Hello friends, Madhvi Academy 2.0 आपका स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी एकदम बेस्ट चल रही होगी। class 10th में मैंने पूरी प्रिपरेशन करवा दी है हिंदी की, इंग्लिश, साइंस। इंग्लिश में आपको पैसे सॉल्व करना रह गया वो आपको बता दे रही हूँ। और ये वीडियो बहुत खास होने वाला, आपके चार नंबर इन पाँच मिनट में ही पूरे पक्के हो जाएंगे, आपको सॉल्व करना आ जाएगा। और ये जितने क्वेश्चन कराऊंगी पूरे यहीं के यहीं आपको याद होने वाले हैं, ठीक है। आपको रट्टा कुछ नहीं मारना पड़ेगा, बस आपको इस तरह से आपको एकदम से माइंड में फिट हो जाएगा। वीडियो के एंड तक जरूर रहना है और ये आपको यहीं के यहीं याद होने वाले हैं। हिंदी, इंग्लिश, साइंस आप 65 तक नंबर आराम से स्कोर कर लेंगे। जितना मैंने बताया उतना करते जाइए, आपका डिक्टो वही वही क्वेश्चन मिलने वाले। नहीं मिले तो आप मेरे पुराने वीडियो में आप मैच करके देख लेना, जब पेपर दे के आओ आपको डिक्टो वही मिलने वाले हैं। तो फटाफट बिना टाइम इसके करते हैं वीडियो का स्टार्ट। आपको पोएम, ये देखो क्वेश्चन में आपका पोएम भी लिखने को आती है और सेंटर आइडिया, तो आप पोएम याद करके रखो बारह लाइन की, कम से कम बारह। क्यों? क्योंकि आपको बारह भी नहीं हो रही तो आठ तो करनी करनी है, या तो एक ही पोएम के आठ कर लो या फिर अलग पोएम की, ठीक है। क्यों? क्योंकि चार लाइन आपको पेपर में सॉल्व करने को मिलेंगी और वो बोल देता है आपको ये do not copy, copy नहीं करनी है। जैसे आपको हिंदी में श्लोक बताया था मैंने, आपको दो श्लोक एक्स्ट्रा में याद करने, एक पेपर में आ जाए तो एक लिख देंगे, ठीक है। तो आपको ये चार लाइन सपोज आप ये याद करके गए, यही पेपर में आ गई, फिर आप क्या लिखोगे, तो आपको आठ या बारह लाइन अच्छे से याद कर लेनी है, ठीक है। चार नंबर वो पक्के हो जाएंगे, बाकी चार नंबर में आपको यहाँ से कंप्लीट करा दूँ, पोएम में आठ नंबर का आएगा, पूरा कंप्लीट हो जाएगा। देखो ये पोएम है आपकी the dust of snow, बर्फ की फुहार, डस्ट फुहार हो गया, स्नो बर्फ। इसके जो कवि हैं, लेखक नहीं बोलेंगे, पोएट है तो कवि बोलेंगे, ठीक है, पोएम है तो इसके जो पोएट है वो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, रॉबर्ट फ्रॉस्ट। इनकी जो सेकंड पोएम है फायर एंड आइस, आग और बर्फ, वो भी इन्हीं के बहुत अच्छी पोएम है और ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएम है क्योंकि आपका सिलेबस पूरा चेंज हो चुका है और ये इन दोनों पोएम में से आने के चांस बहुत ज़्यादा है। आपको यहीं के यहीं याद करा दूंगी, तीन पोएम पूरी कंप्लीट हो जाएंगी और आपका पूरा फंस जाएगा। तो पहले इसकी हिंदी सुन लो, फिर आपको जब ये क्वेश्चन हिंदी याद हो जाएगी तो क्वेश्चन रटना ही नहीं पड़ेगा, बस ये आप हिंदी सुन लो। The way a crow shook down on me, poet क्या कह रहा है कि एक कॉइन है, the dust of snow, बर्फ की फुहार को from a hemlock tree, hemlock tree बोलते हैं पॉइजन ट्री, मतलब एक जहरीले पेड़ को, ठीक है। तो पोइट क्या कहता है कि एक कॉइन है वृक्ष की, वृक्ष को हिलाकर, कौन सा वृक्ष था, हेमलॉक ट्री, और उसके ऊपर क्या गिरा दिया, shook on down on me, बर्फ की फुहार को गिरा दिया, ठीक है, ये कहता है पोइट। अब देखो फटाफट आंसर हो जाएगा। पोएम का कुछ क्वेश्चन ना आपको थोड़ा एक्स्ट्रा देना पड़ता है, जैसे हिंदी में लिखते हैं ना काव्य साहित्य में बहुत थोड़ा सा बड़ा बड़ा के लिखना पड़ता है, बिहारी ये कहते हैं ये, उनको एक्स्ट्रा देना पड़ता है, ऐसी पोएम में होता है सेम, ठीक है। What is the dust of snow, आपको ये क्वेश्चन यहीं कहीं याद होना चाहिए फटाफट से। तो बर्फ की फुहार क्या है, the dust of snow is, ये इज यहाँ ले आएंगे, ठीक है। The powdery form, जो स्नो की डस्ट है वो किस फॉर्म में, पाउडर के फॉर्म में, आप ध्यान रखना इसको अच्छे से याद कर लो, पाउडर फॉर्म में होता है। आप बर्फ को हाथ में लेंगे एक तरह से पाउडरी बन जाता है, powdery form F O R M of snow. First question clear, यहीं कहीं आपको एकदम से माइंड में फिट हो जाए। जब भी क्वेश्चन पूछे what is the dust of snow, तो dust, the dust of snow is the powdery form of snow, ठीक है, पाउडर फॉर्म में ये। सेकंड क्वेश्चन देखो कितना simple, who shook it down, इसे किसने हिलाया था? पोएम में आपको हिंदी पता होगी तो अच्छे से कर लेंगे। The crow, किसने हिलाया था? The crow लिख के आप पूरा लिख देंगे शुक it down. तो इस तरह से आपके हो गए ना 4 नंबर पक्के, यहीं कहीं याद हो जाए। इसके सेकंड स्टैंजा और देख लेते हैं, आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसकी हिंदी सुन लो पहले, फिर आप आंसर दे लेंगे। Has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. Rued कहते हैं किसी भी चीज़ के लिए पछतावा करना, अफसोस करना। जो पोइट है वो बहुत दुखी बैठा था, तो वो कहता है कि जैसे ही वो dust of snow, उसके जो बर्फ़ की फार गिरती है तो उसका एकदम से मूड, हार्ट एकदम चेंज हो जाता है। तो किसने चेंज किया? उस कॉइन ने। क्यों, कैसे कर दिया उसने? जैसे वो हेमलॉक के ट्री से बर्फ़ की फार गिरती है और लेखक का जो, लेखक नहीं सॉरी पोइट जो कवि है, इनका मूड चेंज हो जाता है एकदम से, और वो कहते हैं कि इसने मेरा आधा दिन बचा लिया, कैसे दुखी होने से। फिर ये खुश होकर बोलते हैं कि अब मैं आधा दिन खुशी में व्यतीत करूँगा, ना कि दुख होकर। ये इसकी हिंदी है। अब देखो, who is the poet of the poem, आराम से कर लेंगे। आप लिखेंगे the poet of the poem is Robert Frost, Robert Frost, F R O S T, ठीक है, ये लिख देंगे, या फिर डायरेक्ट यहाँ पे लिख दो Robert Frost is the poet of the poem, यहाँ पे रॉबर्ट फ्रॉस्ट भी डायरेक्ट लिख सकते हैं। क्लियर, दो नंबर ये पक्के हो गए। आपको पोइट नेम और पोएम नेम अच्छे से याद होना चाहिए। कभी कभी ये पोएम नेम भी पूछ सकता है यहाँ पे, ठीक है, नेम the poem, तो आप लिख देंगे dust of snow. Poem और पोएट दोनों याद होने चाहिए। सेकंड क्वेश्चन है इसमें, what has given a change of mood and to whom. Mood किसके चेंज किया और किसका चेंज किया है, कैसे, ठीक है। तो कॉइन ने चेंज किया था, किसका? पोइट का चेंज किया था। तो आप कैसे लिखेंगे, थोड़ा सा बढ़ा के, जैसे अभी आपने किया था अ क्रो शुक, आप लिखेंगे a crow shook down a dust of snow, जैसे उसने हिलाया था उसको, from a hemlock tree. Same अभी आपने किया था फर्स्ट लाइन में, आप वही लिख देंगे the crow shook down a dust of snow from a hemlock tree. किस पर? ऑन the poet, जैसे ही पोइट के ऊपर गिराते हैं वो, on the poet. This change the mood of the poet, इसी वजह से जो पोइट का मूड होता है वो चेंज हो जाता है। आया समझ में? A crow shook down a dust of snow from a hemlock tree on the poet, जैसे गिराते हैं, this change the mood of the poet, इसी वजह से आप लिख देंगे this change the mood of the poet, इसी से उसका मूड चेंज हो जाता है। ध्यान रखना इस बात को। और देखो किस तरह से पूछा गया है इसी में से, what does I refer, I किसको रेफर किया गया? आप सिंपल है, आई पोइट को ही तो रेफर किया गया, तो आप लिखेंगे आई, I is referred, refer में ईडी लगा के बताएँगे, रेफर्ड टू The poet himself, poet ने खुद को यहाँ पे बताया, ठीक है, पी ओ ई टी है, पोइट हिमसेल्फ, ऐसे लिख देना, I is refer to the poet himself. मैं आपको थोड़ा अच्छे से धीरे धीरे बता रही हूँ, वीडियो लॉन्ग भले ही हो जाए थोड़ा सा, पर आपको यहीं कहीं याद भी हो जाएगा। राइम्स वर्ड क्या होते हैं ये आपको जरूर सीखना है। किसी भी पोएम का राइम्स वर्ड पूछ लाते हैं, जैसे आप हिंदी में समझो, जैसे मैं आपको दे दूँ, हिंदी में आता है ना तुकांत शब्द मिलाई, आम, यहाँ पे दे दूँ दिन, तो यहाँ पे लिख दिया मैंने बिन, यहाँ पे लिख दिया काम, मतलब बोलने में जो वर्ड सेम लगे, तो आम काम मिल रहा है ना, दिन बिन मिल रहा है ना हिंदी में, तो इसी तरह से आपको इंग्लिश में पहचानना होता है रेम्स वर्ड, मिलते जुलते वर्ड, तो फटाफट कैच कर लो इसमें। तो देखो इस तरह से कैसे होगा, इसमें बोलने में लग रहा है, देखो मूड र्यूड, तो ये इसका राइम्स वर्ड हो गया। ऐसे आप लिख देंगे मूड, इस तरह से यहाँ पे लिख देंगे र्यूड, बोलने में ना लग रहा है ना कुछ कुछ सेम सा। यहाँ पे क्या है, हर्ट पार्ट, हर्ट पार्ट, ये इसका राइम्स वर्ड हो गया, ठीक है। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब देखो इस वाली पोएम से और पहचान लोगे। देखो इसमें उसने नहीं पूछा राइम्स वर्ड, अगर पेपर में वायदा पूछ ले तो इसमें राइम्स वर्ड क्या होगा, आई होप आपको अच्छे से हो गया। क्रो स्नो, इसका राइम्स वर्ड क्या है, क्रो स्नो, मी ट्री, यहीं से आपको कैच करना। पोएम में ज़्यादातर रेम्स वर्ड यहीं से मिलेंगे, ठीक है। तुकांत शब्द ने बोलते हैं क्रो स्नो मी ट्री, इसका रेम्स वर्ड ही हो गया। तो आप कोई भी पोएम हो तो आपको रेम्स वर्ड अच्छे से, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। कोई भी पोएम आएगी तो आप आराम से रेम्स वर्ड कर लेंगे। पोएम का नेम, पोएट का नेम याद होना चाहिए, बाकी फर्स्ट क्वेश्चन आपको इसी में से मिल जाएगा। तो आपको चार नंबर अब आपके पूरे पक्के हो गए। तो वीडियो कैसा लगा अपना फीडबैक जरूर दें, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपको क्लास कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कीजिए जो आपके साथ पढ़ रहे हो। मिलते हैं नेक्स्ट पोएम के साथ, फायर एंड आइस, उसको भी इसी तरह सॉल्व करवा दूंगी। Thank you so much.